He picks it up and a chance.
It's pulled off a sensational catch.
Day two में Pakistan से जो एक्सपेक्टेशंस थी, Pakistan उन एक्सपेक्टेशंस पे पूरा नहीं उतरा। आ, बड़ी होप्स थी कि Pakistan थोड़ी सी लीड एटलीस्ट ज़रूर लेगा और वेस्ट इंडीज़ को अंडर 200 ऑल आउट करेगा। और 100 पे पाँच आउट होने के बावजूद Pakistan आ, इस वक्त कर्ज़े में है और वेस्ट इंडीज़ के हमने थर्टी प्लस रन अभी उतारने हैं। सो लीड कर रहा है वेस्ट इंडीज़ और तारीफ़ करनी पड़ेगी Jason Holder और क्रेग Brathwaite की। आ, दोनों ही एक कैप्टन और एक प्रीवियस कैप्टन बहुत अच्छी पार्टनरशिप चली जब सौ पे पाँच आउट हो चुके थे। तो उसके बाद ऑलमोस्ट हंड्रेड पार्टनरशिप होने वाली थी, लेकिन सुसाइड किया क्रेग Brathwaite ने और 97 रन पे जाके उन्होंने ऐसी जगह सिंगल लेने की कोशिश की जहां सिंगल बनता ही नहीं था और ख़ुद ही अपनी विकेट गिफ्ट कर दी। तारीफ़ करनी पड़ेगी Hasan Ali की भी, जिन्होंने डायरेक्ट हिट लगाई और ये पहली बार नहीं हुआ क्रेग Brathwaite ये चौथी बार नाइन्टीज़ में जाके आउट हुए और अपनी सेंचुरी मिस की है। सो, Pakistan को उसके बाद कम बैक करना था और अच्छा कम बैक किया भी सही, लेकिन आ, हमने टोटल बनाया ही कम था। Pakistan का टोटल दो सौ सत्रह बहुत ही कम था। अगर ये 300 के आसपास होता तो Pakistan को लीड मिल सकती थी। आ, अभी भी दो विकटें बाकी हैं और Pakistan को चाहिए कि वो जल्द अज़ जल्द पहले ही हाफ एन आवर में ये दो विकटें आउट करे। और Pakistan को स्पेशली अब बैटिंग में ज़िम्मेदारी दिखानी पड़ेगी, क्योंकि हमारे ओपनर्स जितने रन की ऑलरेडी वेस्ट इंडीज़ लीड ले चुका है, इतने इतने में तो हमारे ओपनर्स पवेलियन में भी जा चुके होते हैं। तो हमारे ओपनर्स को चाहिए पहले उनकी ये लीड उतारे, ये कर्ज उतारे और उसके बाद थोड़ी सी लीड Pakistan को दे। सो काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है और होप्स अभी भी अलाइव हैं। कुछ इतनी बड़ी लीड भी नहीं मिली वेस्ट इंडीज़ को, तो डिपेंड करता है सेकंड इनिंग में Pakistan बैटिंग कैसे करता है। और जब ये मैच टॉस से पहले मुझे लगा था कि Pakistan एक स्पिनर कम खिला रहा है, लेकिन अब मुझे ऐसा लग रहा है कि यासिर शाह को बिठा के हमें शाहनवाज दहानी को डेब्यू करा देना चाहिए था। टोटली फास्ट बॉलर्स की पिच है, स्पिनर्स को कोई हेल्प नहीं मिल रही और यासिर शाह बेचारे ने बड़ी मार खाई है। जहाँ ठप्पा देते थे उनको टेल एंडर्स भी आके बाउंड्री पे बॉल पहुँचा देते थे। सो स्ट्रेटजी अगर ऐसी होती कि शाहनवाज दहानी भी खेल रहे होते तो शायद अब तक वेस्ट इंडीज़ को हम ऑल आउट कर चुके होते। शाहनवाज दहानी एक एक मैच विनर है, वो एक फ़ाइटर है, वो चाहे उसका डेब्यू क्यों नहीं होगा, लेकिन जो उसका माइंड सेट होता है, जो उसकी अप्रोच होती है, वो कहीं से डेब्यूटेंट वाली होती नहीं है। वो लगता है कि एक सीनियर बॉलर बॉल करा रहा है जिसे काफ़ी एक्सपीरियंस है और वो उसी एग्रेसिवनेस से और उसी पैशन से बॉलिंग करता है। आ, डिपेंड करता है अब अगले मैच में पिचेस कैसी होंगी और ये सिलेक्शन भी टीम मैनेजमेंट पे डिपेंड करती है, लेकिन Pakistan को चांस लेना चाहिए अगले मैच में सऊद शकील का बैटिंग में या फिर शाहनवाज दहानी का बॉलिंग में डेब्यू कराना बनता है। होप सो इस मैच में डे थ्री तक हमें Pakistan की साइड पे पलड़ा भारी नज़र आए और मिलते हैं अगली अपडेट में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ और Multan TV को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।